नमस्कार, आज हम लोग जानेंगे Elected, Appointed, Nominated या Selected, या फिर इसको हिंदी में कहें तो निर्वाचित, नियुक्ति, मनोनीत या चयनित, इन सब में क्या अंतर होता है। ये राजनीति विज्ञान के क्षेत्र में आने वाले शब्द हैं, इनका अक्सर उपयोग राजनीति विज्ञान के क्षेत्र में किया जाता है, लेकिन इन शब्दों का अलग-अलग अर्थ होता है। ठीक है, इनके बारे में हम लोग आज जानेंगे। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानते हैं Elected या निर्वाचित, इसका क्या तात्पर्य होता है। तो जिसे वोट या मत देकर चुना जाता है, जैसे मुखिया, सरपंच, विधायक या एमएलए, सांसद या एमपी, जितने भी लोग हैं जिनका जो है चुनाव जो है वोटिंग के आधार पे होता है, अपना मत देकर लोग चुनते हैं, उन्हें निर्वाचित सदस्य कहा जाता है। ठीक है, निर्वाचित सदस्य को कोई भी व्यक्ति उसके पद से नहीं हटा सकता है जब तक कि वो दोबारा से चुनाव न हार जाए या फिर अपनी मर्जी से त्यागपत्र न दे दे। कुछ ही विशेष परिस्थिति होती है जिसमें विशेष जघन्य अपराध के केस में जो है उन्हें उनकी सदस्यता, निर्वाचित सदस्यता रद्द की जाती है। ठीक है, तो ये हो गया Elected या फिर निर्वाचित सदस्य। इसके बाद हम लोग जानते हैं आइए Selected या फिर चयन। तो देखिए, प्रतियोगिता के माध्यम से किसी भी पद को अगर हासिल किया जाता है तो वो चयन कहलाता है। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है चाहे वो प्राइवेट जॉब हो या गवर्नमेंट जॉब हो, जिसमें जो है प्रतियोगिता परीक्षा हो या फिर इंटरव्यू हो, वो एक चयन कहलाता है। ठीक है, आईएएस हो, आईपीएस हो, या फिर यहाँ पे एक वर्ड आप लोग अक्सर पढ़ते होंगे स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। ठीक है, तो इसमें भी देखिए, इसमें भी सिलेक्शन आता है। एसएससी जो है, एसएससी में के शब्द में भी सिलेक्शन जुड़ा हुआ है। तो जितने भी जितने भी प्रतियोगिता परीक्षा के माध्यम से चयन होता है किसी पोस्ट के लिए, किसी पद के लिए, तो उसे सिलेक्शन या चयन कहलाता है। ठीक है, इसके बाद हम लोग जानते हैं Appointed या नियुक्ति। ठीक है, तो किसी व्यक्ति द्वारा अपने विवेक के आधार पर जो है, अपने स्वविवेक के आधार पर किसी अन्य व्यक्ति को पद पे बैठा दिया जाता है, उसे कुछ जिम्मेदारी सौंप दी जाती है, तो वो नियुक्ति कहलाता है। ठीक है, जैसे राष्ट्रपति जो है वो राज्यपाल की नियुक्ति करती है, ना तो राज्यपाल के लिए कोई वोटिंग होता है, ठीक है, ना ही हमारे देश में राज्यपाल के लिए कोई प्रतियोगिता परीक्षा होती है। बस राष्ट्रपति जो है अपनी स्वविवेक के आधार पर किसी व्यक्ति को राज्यपाल नियुक्त कर देते हैं। उच्चतम न्यायालय के जो न्यायाधीश होते हैं या मुख्य न्यायाधीश होते हैं, ये भी नियुक्त किए जाते हैं। ठीक है, एक ये अक्सर कंफ्यूजिंग पॉइंट आता है कि प्रधानमंत्री का निर्वाचन होता है या फिर प्रधानमंत्री की नियुक्ति होती है। तो देखिए, प्रधानमंत्री की नियुक्ति होती है। हम लोग जो है वोटिंग के माध्यम से एक सांसद का चुनाव करते हैं, ना कि प्रधानमंत्री का चुनाव करते हैं। ठीक है, एक संवैधानिक प्रक्रिया के तहत जो है प्रधानमंत्री की नियुक्ति की जाती है। ठीक है, उसके बाद में कई दफ़ा जो है प्राइवेट सेक्टर में भी कंपनी के एमडी या सीईओ को भी नियुक्त किया जाता है। ठीक है, आप लोग अक्सर अखबार में पढ़ते होंगे कि किसी कंपनी के सीईओ को नियुक्त किया गया। ठीक है, तो ये जो हो गया, ये हो गया नियुक्ति। ठीक है, उसके बाद में अब हम लोग जानते हैं मनोनीत या Nominated क्या कहलाता है। ठीक है, तो किसी विशेष समूह या वर्ग जिसका कोई उचित प्रतिनिधि नहीं हो, ठीक है, तो ऐसा होने की स्थिति में जो है उचित प्रतिनिधि न होने की स्थिति में है सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। जैसे इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन को मनोनीत किया जाता है। ठीक है, राज्यसभा में भी कला, साहित्य, विज्ञान या खेल के क्षेत्र से बारह सदस्यों को मनोनीत किया जाता है, ठीक है। तो जब कहीं उचित प्रतिनिधि नहीं होता है तो उनके प्रतिनिधि के रूप में उन सदस्यों को जो है मनोनीत किया जाता है। इसमें भी ना तो कोई चयन प्रक्रिया होती है, ना ही इसमें निर्वाचन होता है। इसमें बस राष्ट्रपति के द्वारा जो है लोकसभा में दो एंग्लो इंडियन और राज्यसभा में बारह सदस्यों को जो मुख्यतः कला, साहित्य, विज्ञान या खेल के क्षेत्र से ताल्लुकात रखते हैं, उन्हें बारह सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। तो ये था इन सब में अंतर, ठीक है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।